हेलो एवरीवन, इस वीडियो में बात कर लेते हैं D C A L as in dishman carbogen amcis limited. Quickly analysis देख लेते हैं, चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। तो यहाँ पे आप देख रहे होगे स्टॉक सही चल रहा था चैनल के अंदर, ऊपर से नीचे आता था, नीचे एक्यूमुलेट होते थे, फिर ऊपर यहाँ से रिटर्न्स बुक होते थे। तो कुछ ये फॉर्मेशन थी स्टॉक की, ऐसा ऐसा चलते हुए नजर आ रहा था। यहाँ देखेंगे ये फॉल आया, इधर पे निफ्टी थोड़ा करेक्ट हुआ था 25 अक्टूबर के आसपास, और फिर यहाँ से साइडवेज हो गया स्टॉक, फिर ऊपर गया बट चैनल का हर्डल हुआ, फिर नीचे आया, फिर ऊपर गया बट सडन फॉल आया, नतीजे बिगड़ गए थे थोड़े से। उसके बाद अब स्टॉक ने फिर से बढ़त दिखाना शुरू की है, चैनल के अंदर जाने की कोशिश करी बट आज जा नहीं पाया, एग्जैक्ट हर्डल देखने को मिला है चैनल के पास। तो अब आप देखेंगे स्टॉक सही चल रहा है, स्टॉक में दिक्कत नहीं है। बाकी आप देखें स्टॉक के नतीजे थोड़े गड़बड़ हो गए थे और स्टॉक थोड़ा अंडर परफॉर्म हो जाता है, वॉल्यूम्स की थोड़ी कमी हो जाती है स्टॉक में, वरना सही चलता है। आप देखें ट्रेंड लाइन जो अभी मैंने बनाई है ये कितना सही परफेक्टली काम कर रही है। यहाँ पे सपोर्ट बहुत अच्छा ले रहा है, तो supports are well respected each and everywhere नीचे वाली ट्रेंड लाइन पे। अब कल के जो लेवल्स रहेंगे वो समझाता हूँ। आप देखें आज सेलिंग कहाँ देखने को मिली है अपन को, 182 पे। सेलर्स बहुत एक्टिव थे, ट्रेंड लाइन के ऊपर गया बट कहीं ना कहीं सेलर्स ने उसको ढकेला के चैनल के अंदर जा। अगर चैनल के अंदर आ गया तो अब इन्वेस्टर्स जितने भी बायर्स हैं ना वो थोड़े कंफ्यूज रहते हैं। क्या रहता है उनका कॉन्फिडेंस थोड़ा लो दिखेगा कल के बाय करें कि ना करें, क्योंकि अगर यहाँ ट्रेंड लाइन से हर्डल फेस होता है तो अगर कल फिर स्टॉक हर्डल फेस करके गिर जाता है तो क्या, तो ये बायर्स फंस जाएंगे यहाँ के। ये हो गया यहाँ पे आप बायर्स का पर्सपेक्टिव, क्योंकि यहाँ सेलर्स बहुत एक्टिव हैं तो, और जो सेलर्स हैंगे वो कहते हैं कि हम ऊपर आने नहीं देंगे, इसीलिए हमेशा बायर्स और सेलर्स के पर्सपेक्टिव से ही देखा करिए, आसान रहती हैं चीज़ें समझना। कल अगर कुछ भी मोमेंटम रहेगा तो पहला टारगेट अपना है 181, 182 का। 182 सस्टेन करने का next target will be at 189, sorry yes 189, और तीसरा टारगेट इसी दिशा में आपका होगा 195। 195 पे बहुत हर्डल देखने को मिलेगा क्योंकि 200 का साइकोलॉजिकल लेवल करीब है, क्योंकि ऊपर वाले चैनल का जो अप होगा वो 200 होगा, तो 200 तक जब स्टॉक पहुंचेगा तो हर्डल्स तो पूरा देखने को मिलेगा ही ऊपर ऊपर, इसीलिए आप थोड़ी सावधानी बरतिएगा। आज बड़ा पंप ज़रूर था बट कहीं ना कहीं ये पंप जाएगा अच्छा, बट रिवर्स भी उतनी तेज़ी से होता है, क्योंकि मैंने देखा है dishman carbogen में बढ़ता बड़ी तेज़ी से, बट आपको देखे एक एक दो दो दिन धीरे धीरे करके फिर स्टॉक में जितना भी इन्वेस्टमेंट आता है वो इरोड होने लगता है। आप देखिए इसका पैटर्न ऐसे ही चलेगा, यहाँ देखिए भागा, फिर धीरे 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 साइडवेज भागा, धीरे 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 साइडवेज, ऐसे ही रहता है। तो इसमें जितना भी कैपिटल होता है वो धीरे धीरे करके इरोड होता है। तो यहाँ थोड़ी समझदारी दिखाइएगा डिसमैन में जब इन्वेस्टमेंट करें। लॉन्ग टर्म के हिसाब से ठीक ही है, ज़्यादा अच्छा नहीं कहूँगा, बट अगर शॉर्ट टर्म ट्रेडर हैं आप तो अभी के लिए जब भी कोई बाय करना है तो स्टॉक में 181 के ऊपर बनाइए, चैनल के अंदर एंट्री हो जाने दीजिए, और फिर जब चलेगा स्टॉक तो 200 तक के टारगेट आपको देखने को मिलेंगे। तो ऐसे चलने वाला dishman carbogen ऊपर की दिशा में। सपोर्ट की बात करें कहाँ है, कल अगर फॉल करता है एनी मीन्स तो सपोर्ट अपना पहला बनेगा स्टॉक में, वो रहेगा यहाँ से 171 के आसपास ये वाला।
दूसरा सपोर्ट इसी दिशा में अपना जो रहेगा वो रहेगा 168 और तीसरे सपोर्ट पे स्टॉक गिर के आएगा नीचे अपना 165। तो ये तीन सपोर्ट ले रहे हैं जो कि नीचे की दिशा में शॉर्ट टर्म सपोर्ट है, काम करते हुए नजर आएंगे। ये हो गए सारे रेजिस्टेंस या फिर टारगेट। तो यहाँ होपफुली आपको डीसीएल समझ आ गया होगा क्या मोमेंटम है। वीडियो यहीं तक रखते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। This is me Shubham Yadav signing off.